आप सभी ने भी Devil Comet के बारे में न्यूज में कहीं न कहीं सुना होगा तो आज की वीडियो में हम Devil Comet को ही कवर करने वाले हैं हम जानेंगे कि Devil Comet को हम कब देख सकते हैं like कौन सी डेट के बीच में उसका साइज कितना है और actually जो Comets होते हैं वो होते क्या हैं तो first of all अगर आपको Devil Comet को देखना है तो आपको April 18 से 21st April के बीच में वो नाइट स्काय में दिखाए देगा Devil Comet एक ऐसे टाइप का Comet है जो कि 71 यर्स में एक ही बार दिखाए देता है एक ही बार दिखाए देता का मतलब है कि वो अर्थ की ऑर्बिट के पास से 71 यर्स में एक बार निकलता है Devil Comet को 12P या Ponsbrook भी कहते हैं अर्स टाइम Devil Comet को 1954 में देखा गया था और अगर future की बात करें तो Devil Comet around 2090 मतलब 2090 के आज पास दिखाए देगा तो around around 71 years के बाद तो इसलिए ये सुन्दर और महत्वपुर्ण मौका ना गवाए तो अब next question ये आता है कि हम उसे देखेंगे कैसे तो उसके लिए अगर आपके पास बाइनकुलर है तो ये एक best चीज है परना आप कहीं से भी borrow कर सकते हैं अगर आपके पास टेलिस्कोप है तो उससे बड़िया और क्या हो सकता है एक और question आपका ये होगा कि हम उसे देखेंगे कहां से तो आप कोशिस कीजिए कि आप city से या city light से थोड़ा दूर जाएं ताकि आप dark sky देख पाएं जहांपे कि आपको stars visible दिखें तो आप वहाँ से devil comment देख सकते हैं के जो भी और questions हैं वो आप comments में नीचे पूछ सकते हैं Thank you